नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। देश भर में 27 अप्रैल यानी कल गंगा सप्तमी और भगवान चित्रगुप्त जन्मोत्सव मनाया जाएगा। इस अवसर पर CM Shivraj Singh चौहान ने प्रदेश के सभी शासकीय कार्यालयों और संस्थाओं के कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए ऐच्छिक अवकाश की घोषणा की है। मध्य प्रदेश के सतना में आयकर विभाग की टीम ने बुधवार सुबह शहर के बड़े उद्योगपति के घर और ऑफिस समेत पांच ठिकानों पर छापेमारी। एक टीम उद्योगपति के मुनीम और सीए के घर भी छानबीन करने पहुंची। जांच के दौरान पता चला कि उद्योगपति के घर में 11 साल पहले भी आयकर विभाग ने रेड डाली थी, तब 100 करोड़ की संपत्ति का खुलासा हुआ था। कारोबारी के पांच ठिकानों पर पुलिस बल तैनात है और आवाजाही बंद कर दी गई है। इंदौर में रामनवमी के अवसर पर बावड़ी धंसने की वजह से भीषण हादसा हुआ था, जिसकी वजह से कई लोगों की जान चली गई थी, जिसको लेकर नगर निगम पूरी तरह सतर्क हो गया है और अब मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए कुएं बावड़ी की लोकेशन देखी जाएगी और बावड़ी पर हुए कब्जे को भी हटाया जाएगा। मध्य प्रदेश को मई महीने में एक और तमगा मिलने वाला है। राज्य में पर्यटन के लिए मशहूर शहर सांची मई महीने में सोलर सिटी बनने जा रही है। इसे लेकर शासन प्रशासन के साथ ही आम लोगों में भी काफी उत्साह है। प्रोजेक्ट पूरा होने के साथ सांची में घर, सड़कें, दफ्तर सब कुछ सौर ऊर्जा से ही रोशन होंगे। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा में बुधवार को नक्सली हमले में 10 पुलिसकर्मी शहीद हो गई। ये जवान डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड यानी डीआरजी यूनिट के थे। इनके अलावा इनकी गाड़ी के ड्राइवर की भी हमले में मौत हो गई। टीम बारिश में फंसे सुरक्षा बलों को रेस्क्यू करने जा रही थी। इसी दौरान नक्सलियों ने आईईडी ब्लास्ट में पुलिसकर्मियों का वाहन उड़ा दिया। न्यूज एजेंसी के मुताबिक 50 किलो विस्फोटक से ब्लास्ट किया गया। हादसे पर PM Narendra Modi ने दुख जताया है। पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह के खिलाफ मानहानि मामले में भोपाल की एमपी एमएलए विशेष कोर्ट ने आरोप तय किए हैं। मामले में बुधवार को हुई सुनवाई के दौरान दिग्विजय सिंह कोर्ट में उपस्थित नहीं हुए। उनके वकील ने कोर्ट के समक्ष पक्ष रखा। दरअसल भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष VD Sharma ने उनके खिलाफ मानहानि का केस दर्ज कराया था। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के बंगले के रिनोवेशन को लेकर मामला गर्म हो गया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अरविंद केजरीवाल के बंगले के रेनोवेशन पर करीब 45 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। यह रकम कोरोना काल के दौरान खर्च की गई। सिविल लाइन स्थित सीएम बंगले के रेनोवेशन पर 44 करोड़ 78 लाख रुपए खर्च हुए। 2021-22 में आठ पर्दे लगवाए गए, जिन पर 45 लाख रुपए खर्च हुए, जबकि दूसरे चरण में 15 पर्दे का ऑर्डर दिया गया और इसकी कीमत इक्यावन लाख रुपए थी। कुल मिलाकर तेईस पर्दों का बजट करीब एक करोड़ रुपए है। सूडान में बहत्तर घंटे के संघर्ष विराम के बाद राजधानी खार्तूम समेत देश के अन्य हिस्सों में झड़पें जारी है। इस बीच पिछले 24 घंटों में साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा भारतीयों को निकाल लिया गया है। इन्हें सऊदी अरब के जिद्दाह लाया जा चुका है। अब तक तीन बैच में पाँच सौ इकसठ लोगों को जिद्दाह पहुंचा दिया गया है। सूडान में 4000 से ज़्यादा भारतीय रहते हैं।
मध्य प्रदेश में फिर आंधी बारिश का दौर शुरू हो गया है। भोपाल में बुधवार दोपहर बादल छाए रहे, जबकि शाम करीब छह बजे अचानक बारिश शुरू हो गई। इसके अलावा दोपहर में गुना, रतलाम, नीमच, अशोकनगर और सागर में भी पानी गिरा। वहीं गुना में बिजली गिरने से महिला की मौत हो गई। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।